कुछ गलतियाँ जो हम लेडीज़ अपने घर और किचन में कर लेती हैं, उन्हें करने के बाद ही हमें पता चलता है कि ये हमें ऐसे नहीं करना चाहिए था। घर के काम को निपटाने के लिए हम बहुत ही ज़्यादा एफर्ट लगाते हैं, चाहे किचन का काम हो या घर की डेली क्लीनिंग का काम हो। तो छोटे छोटे टिप्स को फॉलो करके हम इन्हें आसान तो बना ही सकते हैं, साथ में अपना बजट भी संभाल सकते हैं।
Hello friends,
Welcome back to my channel. तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। इस तरह की कांच की बॉटल हमारे घर में हमेशा ही होती हैं। जैम लाएँ या कोई भी सॉस वगैरह लाएँ, इस तरह की कांच की बॉटल ज़रूर आती हैं, जिनकी जो ये लिड्स होते हैं ना, ये मेटल के होते हैं। तो ये देखने में भी बहुत ही अच्छे लगते हैं। आप इन्हें किचन का कुछ भी सामान स्टोर करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। अचार रखने के लिए आप कभी भी इसे यूज़ मत करिएगा, क्योंकि अचार रखने से इनके जो लिड्स हैं ना, उन पर रस्ट लग जाता है, क्योंकि अचार जो है खट्टा होता है और उसकी वजह से ये जो लिड है ना, ये ख़राब हो जाती है, इनमें रस्ट लग जाता है और इनमें ये जो ये चीज़ लिड है ना, ये बिल्कुल ख़राब हो गई है, इसमें छेद हो गया है। तो आप देख सकते हैं, कोई भी खट्टी चीज़ रखने के लिए इन बॉटल्स का यूज़ ना करें। अचार रखने के लिए आप प्लास्टिक की कैप वाली बॉटल्स का यूज़ कर सकते हैं, या फिर आप प्लास्टिक की ही बॉटल का यूज़ कर सकते हैं, जो बॉटल प्लास्टिक की ही हो और उसका कैप भी प्लास्टिक का हो। तो इस तरह की आप, या फिर आप चीनी मिट्टी की भी बॉटल्स का यूज़ कर सकते हैं, लेकिन आप इन मेटल वाले लिड वाली ग्लास का कभी भी यूज़ मत करिएगा। जब भी अचार वगैरह हम निकालते हैं बॉटल में से, तो अलग अलग स्पून का यूज़ करते हैं। इस तरह से हमारे ना बार बार अचार निकालने पे बहुत सारी स्पून वेस्ट हो जाती हैं। मार्केट से हम भी जब भी कुछ सामान लाते हैं तो हमारे घर में इस तरह की प्लास्टिक की जो चम्मचें हैं ना, वो बहुत सारी हो जाती हैं। तो इनका यूज़ आप अचार निकालने के, के डब्बे में ही कर सकते हैं। छोटी स्पून का आप छोटे डब्बे में यूज़ कर लीजिए और बड़ी स्पून का आप बड़े डब्बे में यूज़ कर लीजिए। इससे क्या होगा कि बार बार आपकी चम्मच जो है ना, वो गंदी भी नहीं होगी और आपकी जो चम्मच है वो ख़राब भी नहीं होगी। अगर डब्बे में डली भी रहेगी अचार में तो ख़राब नहीं होगी। देखिए, सर्दियाँ आ गई हैं और बहुत सारी मटर भी आ गई हैं और लगभग हर सब्ज़ी में हम मटर ज़रूर यूज़ करते हैं। तो जब भी मटर छीलने बैठते हैं ना, तो बहुत ज़्यादा मैस हो जाता है, कूड़ा ज़्यादा निकलता है, मटर कम निकलती है। तो क्या होता है ना, जब भी आप मटर छीलने बैठे ना, तो हमेशा अपने काउंटर पे ना कोई भी वेस्ट जो न्यूज़पेपर है उसे रख लीजिए। अगर आप कपड़ा रखेंगे तो कपड़े को भी आपको वॉश करना पड़ेगा, कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत गंदा हो ही जाता है। तो अखबार से क्या होगा, आप सारा जो कूड़ा है एक साथ उठा के फेंक सकते हैं, आपका काउंटर भी गंदा नहीं होगा। और साथ में आप प्लास्टिक की कंटेनर्स जो होते हैं ना, जो हमें फूड के साथ मिल जाते हैं, इनमें आप मटर वगैरह स्टोर करके रख सकते हैं।
झाड़ू तो सभी घर में यूज़ होती है। देखिए, जब नई झाड़ू लाते हैं तो इस तरह से है ना बहुत परेशानी होती है। जब भी झाड़ू लगाने चलते हैं ना तो उसमें से इतना डस्ट निकलता है, इतना घर में से कूड़ा भी नहीं निकलता जितना इसमें से डस्ट निकलता है। इससे झाड़ू लगाने में बहुत ज़्यादा परेशानी भी होती है। तो जो भी इसकी प्लास्टिक होती है ना उसके अंदर ही इसे रहने दीजिए और उसके अंदर इसे हाथों से इस तरीके से ना दबा दबा के थोड़ा मसल लीजिए या फिर ऐसे जैसे रोटी बेलते हैं वैसे सरफेस पे रख के ना इसे बेल लीजिए। उससे क्या होगा, इसका जो सारा डस्ट होगा ना इसके अंदर ही झड़ जाएगा। अगर आपकी झाड़ू पॉलीथीन में नहीं आई है ना तो कोई भी पॉलीथीन ऊपर से डाल दीजिए और इस तरीके से करेंगे ना तो आपका एक से दो बार में ना बिल्कुल झाड़ू एकदम क्लीन हो जाएगी और बार बार आपको झाड़ू लगाने में परेशानी नहीं होगी। देखिए कितनी सारा डस्ट इसमें से निकल गया है और जब मैं इसे बार बार झाड़ भी रही हूँ तो इसमें से अब बिल्कुल भी डस्ट नहीं निकल रहा है। सीख वाली झाड़ू जब छोटी हो जाती है ना तो अच्छे से हैंडल नहीं हो पाती है, तो छोटी हो जाती है तो हम इसे फेंक देते हैं क्योंकि अच्छे से सफाई नहीं हो पाती है और बहुत ही झुक के इससे सफाई करनी पड़ती है, तो अक्सर हम इसे फेंक ही देते हैं। लेकिन ये ना कारपेट बहुत अच्छा साफ़ करती है। अगर आप पे वैक्यूम क्लीनर नहीं है तो कारपेट आप इस तरीके से भी बहुत अच्छे से साफ़ कर सकते हैं। छोटी झाड़ू से बहुत अच्छे से फोर्स लगता है और अच्छे से साफ़ हो जाती है। जो भी इसमें डस्ट चिपका हुआ होता है ना वो भी अच्छे से निकल जाता है। थ्रेड वगैरह हो या कोई भी डस्ट हो, पत्ते वगैरह हो, वो सब अच्छे से निकल जाते हैं। अगर आप पे वैक्यूम क्लीनर नहीं है तो इस तरीके से ना आप कारपेट साफ़ कर सकते हैं और आपके पैसे भी बच जाते हैं। और साथ ही साथ अगर आप वैक्यूम क्लीनर बार बार यूज़ नहीं करना चाहते तो इस तरीके से भी आप अपना कारपेट साफ़ रख सकते हैं। लाइटर को हैंग करने के लिए जो स्टैंड आता है तो इसे मैं ड्रिल नहीं करना चाहती थी क्योंकि टाइल पे ही मुझे चिपकाना था, इसके लिए मुझे इसे ड्रिल ही करना होता। तो यहाँ मैंने ना टेप का इस्तेमाल किया है, डबल टेप का इस्तेमाल किया इसलिए कि ये अच्छे से स्टिक हो जाएगा, लेकिन ये बिल्कुल भी ड्यूरेबल नहीं था और एक दिन बाद ही ये गिरने लगा। तो इस तरीके से ये बार बार उखड़ जा रहा था। तो यहाँ मैंने ये गलती की कि इसे मैं, मुझे लगा कि ये इससे स्टिक हो जाएगा, बट ये इतना ड्यूरेबल नहीं था। तो आप ये गलती मत करिएगा। यहाँ मैंने ग्लू लगा के इसे स्टिक किया तो ये बिल्कुल प्रॉपरली स्टिक हो गया, लेकिन अगर आप सीधे टाइल पे ही स्टिक करने की कोशिश करेंगे ग्लू लगा के तो ये नहीं होगा। तो कोई भी नीचे टेप वगैरह कोई सरफेस रख के और फिर ग्लू से लगाने के बाद आप स्टिक करेंगे तो ये ज़्यादा दिनों तक स्टिक रहेगा और मोर ड्यूरेबल रहेगा। आज की वीडियो में बस इतना ही। आज की कोई टिप्स अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा।